आज एक अनन्य देशभक्त और आज भी देश भर के युवाओं की धड़कन सुभाष बाबू की जयंती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक निर्णय किया है कि सुभाष बाबू के सवा सौ साल को देश भर में बहुत उत्साह और उमंग के साथ मनाया जाएगा और इस प्रकार से मनाया जाएगा, आने वाली कई पीढ़ियां सुभाष बाबू को उनके जो काम है, उनको देश की आज़ादी के प्रति उनका जो योगदान है, उसको लंबे समय तक याद रखेगी। सुभाष बाबू एक ओजस्वी विद्यार्थी, जन्मजात देशभक्त, कुशल प्रशासक, कुशल संगठक और सबसे संघर्षशील नेता थे। आईसीएस की नौकरी छोड़कर उन्होंने देश की आज़ादी के जंग में कूदने का निर्णय किया। दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, आज़ाद हिंद फौज की रचना की, कलकत्ते से लेकर रसिया होकर जर्मनी तक सात हजार किलोमीटर से ज़्यादा मोटर मार्ग से जाना और लगभग सत्ताईस हजार किलोमीटर का सबमरीन के अंदर प्रवास कर कर देश की आज़ादी के लिए कार्यरत रहना। जब वो उन्होंने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की, तब देश भर के युवाओं को आशा बंधी थी कि कुछ ही समय में देश आज़ाद हो जाएगा। आज ये राष्ट्र उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करता है और मैं भी मन से, बड़े हृदय से सुभाष बाबू को श्रद्धांजलि देता हूं और मोदी जी ने जो फैसला किया है सुभाष बाबू की सवा सौवीं साल को मनाने का, हम सब उसमें हिस्सेदार बने और विशेषकर बच्चों और युवा पीढ़ी को सुभाष बाबू के जीवन कवन का परिचय कराएं और आने वाले देश में, आने वाले दिनों में लाखों बच्चे इनसे प्रेरणा लेकर देश के विकास के लिए और देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए अपना योगदान देते रहे, यही मेरी ईश्वर से प्रार्थना है।